हेलो मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे विद्यार्थी, मेरे प्यारे स्टूडेंट, आज हम लेकर आए हैं वी वी आई प्रश्न जो Objective है, Objective क्वेश्चन है। इसमें सही विकल्प चुनना है और इस प्रकार के प्रश्न कई बार पूछे गए हैं परीक्षा में। आप इसको बढ़िया से देखें, बढ़िया से देखोगे तो बिल्कुल समझ में आएगा। पहला प्रश्न है तीन माइनस रूट तीन है, ऑप्शन दिया है एक परिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है और एक पूर्णांक संख्या है, चौथा ऑप्शन में है इनमें कोई नहीं है। तो देखो इस प्रकार के प्रश्न में आपको ये देखना है कि अभाज्य संख्या यदि रूट के अंदर हो और ये कहीं ना कहीं से जुड़ा हुआ हो, जुड़ा हो, घटा हो, गुणा में हो, तो इस प्रकार ये कौन सा हो जाएगा ऑप्शन आपका बी होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा। ठीक है, दूसरा प्रश्न है निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। इस प्रकार के प्रश्न में बाबू ये देख लो कि जो ऑप्शन दिया गया है उसमें परिमेय में है, बट्टा के रूप में है कि नहीं है, पी बाई क्यू के रूप में है कि नहीं है। यदि ऐसा नहीं है तो अब देखो रूट के अंदर यदि चारों दिया है तो रूट के अंदर दिया है तो इसमें देखो कि किस संख्या का वर्गमूल हो जा रहा है, ऊपर नीचे दोनों में अंश और हर में वर्गमूल हो जा रहा है। तो ऐसे देखोगे तो इसका हो जाएगा वर्गमूल, उनचास का वर्गमूल सात होगा, चौंसठ का वर्गमूल आठ होगा। लेकिन शेष जो आप बी है, ऑप्शन बी है, ऑप्शन सी है और ऑप्शन डी है, इसका परिपूर्ण वर्गमूल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ एक सौ एक है नीचे हर में आप देख सकते हो, यहाँ इक्यावन है और यहाँ इक्यानवे है, ऊपर तो एका इक्यासी है तो इसका वर्गमूल हो जाएगा, यहाँ उनचास है तो हो जाएगा, इसमें इसका तो होगा ही नहीं। तो इसके जो हर हैं यहाँ एक से एक, इसकी वजह से नहीं होगा, समझे ना, इसके वजह से नहीं होगा। यहाँ आप देख रहे हो एक से एक है, नहीं होगा, इक्यावन है नहीं होगा, इक्यानवे है नहीं होगा, तो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा अंडर रूट उनचास बाई चौंसठ, क्योंकि इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा सात बट्टा आठ। ठीक है।